पिछले कुछ समय में बॉलिवुद में राजनेतिक बाउपिक का दौर चल रहा है। हाली में पीम मोधी की बाउपिक काफे विवादों में भी रही। पीम के जीवन पर बने फिल्म 24 माई को सिनेमा घरों में रिलीज हो जाएगी। लोग सब चनार के चल पे इस फिल्म की रिलीज स्टाव दी गई थी। पहले ये 5 अपरेल को रिलीज होने वाली थी। लेकिन अभुवे कोब्रो अभिनीज पियन की बाउपिक के बाद अब योगिया जित्यनाद की जीवन से जुरी एक फिल्म सामने आ रही है। ये फिल्म योगिया जित्यनाद की बाईवपिक नहीं होगी, हाला कि फिल्म के लीज करेक्टर की परसनेलिटी योगिया जित्यनाद से परिठ होगी। योगी का किरदार कुमुद मिश्रा निभा रहे हैं जो वरिष सेक्टर है और रॉक स्टार और जॉली अलग बी जैसे फिल्मों में एहम भूमिका निभा चुके हैं ये फिल्म यूपी के शहर बनारत में सेठ होगी इसकी कहानी बहां के मुर्तिकारों के गिद्भूमेगी ये फिल्म एक मुस्लिम मुर्तिकार की कहानी दिखाएगी जो किसी एक धर्म को नहीं मानता वो मंदिरों के लिए मूर्तियां बनाता है इस फिल्म का निदेशन दारेक जैगम इमाम कर रहे हैं कुमुन मिश्राफ बनारत के एक स्थान या नेता की रोल में नजर आएंगे उनका किरदार सीम योगी की कहानी की धलक जरूर दिलाएगा जैगम के मताबिक फिल्म पर काम पूरा हो चुका है और जल भी रिलीजेट सामने आ जाएगी चलिए फिलाव कर इतना ही फिल्म मिलेंगे ऐसी ख़बरों के साथ तक लिए माई चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहे हैं प्यामिस मेडिया